Hello student, myself Shailesh Kumar Maurya और आज हम अपने V.K.Jaiswal के क्वेश्चन आंसर के सीरीज़ को फर्दर कंटिन्यू करते हैं। आज हम करेंगे आपके chemical bonding एडवांस से क्वेश्चन ट्वेंटी से फर्दर प्रोसीड करते हैं। ठीक है, आप देख सकते हो यहाँ पे मैं V.K.Jaiswal book का नाइन्थ एडिशन यूज़ कर रहा हूँ। ठीक है, ये आपका फ्रीली अवेलेबल है नेट पे, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। ठीक है, वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, अगर अभी तक आपने हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो उस टेलीग्राम ग्रुप को आप ज्वाइन कर लो, क्योंकि इसके अंदर मैं काफ़ी इंपॉर्टेंट क्विजेस, नोट्स और डिफरेंट कोचिंग के मटेरियल पोस्ट करता रहता हूँ। तो यहाँ पे आप इसको ज़रूर से ज्वाइन कर लो। ठीक है, और अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में कोई सा भी कन्फ्यूजन होता है तो आप मेरे से इंस्टा के थ्रू कनेक्ट होके वहाँ पे भी आप पूछ सकते हो और आपका मैं वहाँ पे रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करूँगा। ठीक है, दोनों की जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दी है, वहाँ से फॉलो कर लेना। ठीक है, अब आ जाते हैं क्वेश्चन के ऊपर। Question twenty, the boiling point of noble gases are illustrative of the operation of the forces of the type. तो देखो, जो भी हमारे पास नोबल गैसेज होती हैं उसके अंदर जो फोर्स काम करती है वो हमारे पास लंदन फोर्सेस काम करती हैं। बेसिकली आपको पता है नोबल गैसेस के अंदर जो भी हमारे पास नोबल गैसेज हैं उसके अंदर किसी भी तरह का कोई आयन वायन तो होता नहीं है। सिंपली क्या होता है, momentarily displacement of electron cloud होता है उसके सिस्टम में, जिसकी वजह से क्या होता है, अट्रैक्शन होता है, उसी को हम क्या कहते हैं, लंदन फोर्सेस। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए, डी। बेसिकली होता क्या है, जैसे मान लो ये एक नोबल गैस है तो इसमें कभी ऐसा टाइम आएगा जब इस तरफ इलेक्ट्रॉन डेंसिटी काफ़ी ज़्यादा हो जाएगी। जब इधर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इस रीजन में ज़्यादा हो गई तो इस पर कैसा चार्ज आ जाएगा, डेल निगेटिव। तो ऑब्वियस सी बात है इसके कॉन्टेम्प्रेरी पार्ट में क्या आ जाएगा, डेल पॉजिटिव। तो इन दोनों के बीच में क्या हो जाएगा, अट्रैक्शन। इसी तरह से जो नोबल गैस होती है वो अपने आप को उसकी स्टेबिलिटी बनी रहती है। तो इसमें करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, option D, London dispersion forces. ठीक है, next question, among the following which has the lowest enthalpy of fusion. तो इसको तो एकदम याद ही कर लो कि इसमें जो लोवेस्ट एंथैल्पी होती है वो होती है हीलियम की। आप ये भी समझ सकते हो कि जितने भी एलिमेंट हैं हमारे पास उनमें सभी एलिमेंट की positive positive enthalpy of fusion होती है। ठीक है, पॉजिटिव एंथैल्पी ऑफ फ्यूजन होती है, लेकिन हीलियम एक ऐसा एलिमेंट है जिसकी जो एंथैल्पी ऑफ फ्यूजन होती है वो कैसी होती है, निगेटिव होती है, सबसे कम इसी की होती है। तो एज अ एक्सेप्शन भी है, तो इसको आप ध्यान में भी रख सकते हो। अगर कभी भी हीलियम दिख रहा है तो उसको आप टिक करके आगे बढ़ जाना। और बेसिकली एंथैल्पी ऑफ फ्यूजन होती क्या है, एंथैल्पी ऑफ फ्यूजन वो होती है कि इतनी हीट रिक्वायर्ड ताकि किसी एक गिवन सॉलिड को हम किसके अंदर कन्वर्ट कर सके, लिक्विड के फॉर्मेट में चेंज कर सके, या उसको उसका स्टेट चेंज करने पे मजबूर करते हैं। इसी को हम क्या कहते हैं, एंथैल्पी ऑफ फ्यूजन कहते हैं। ठीक है, next question, Question twenty two, out of the two compound shown below the vapour pressure of B, हमें बी के वेपर प्रेशर पे बताना है एट अ पर्टिकुलर टेम्परेचर। तो देखो ये कौन सा नाइट्रोफिनॉल है, ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल बोलते हैं, ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल है। तो इसमें कैसी बॉन्डिंग होगी, इसमें होगी intramolecular H bonding, intra लिखा है, ठीक है। ये कैसा है, पैरानाइट्रोफिनॉल है, इसके अंदर कौन सी बॉन्डिंग होती है, तो आपको पता है इसके अंदर इंटरमॉलिक्यूलर एच बॉन्डिंग होती है। जहाँ कभी भी इंट्रामोलिकुलर एच बॉन्डिंग होती है वहाँ पे बॉइलिंग पॉइंट क्या हो जाता है, कम हो जाता है, ठीक। और जहाँ पे इंटरमॉलिक्यूलर एच बॉन्डिंग होती है वहाँ पे बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है, बढ़ जाता है। अगर बॉइलिंग पॉइंट कम है तो इसका मतलब क्या है, वेपर प्रेशर इसमें ज़्यादा होगा, और जहाँ पे बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा है उसका मतलब क्या है, वेपर प्रेशर कम होगा, क्योंकि बॉइलिंग पॉइंट और वेपर प्रेशर में इन्वर्स रिलेशन होता है। तो ये पूरी की पूरी इसकी कुंडली है जो मैंने आपके सामने रख दी। तो अब आप इसमें आंसर देख सकते हो। हमें वेपर प्रेशर पूछा था तो बी का वेपर प्रेशर क्या होगा, ज़्यादा होगा, जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हो, तो higher than that of A, A option इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। Next question, the crystal of ice is mostly formed by. तो देखो आपको पता है जो हमारे पास आइस का क्रिस्टल होता है, एक तो आइस बना ही किससे, वाटर से, तो वाटर के अंदर तो कोवेलेंट बॉन्ड तो पहले से प्रेजेंट होते हैं, लेकिन जब आप आइस का क्रिस्टल देते हैं तो उसके अंदर हाइड्रोजन बॉन्ड्स भी प्रेजेंट हो जाते हैं, ठीक है। तो उसके अंदर कैसी बॉन्डिंग होती है, कोवेलेंट भी होती है as well as H bonds भी होते हैं, ठीक है। तो ये आपका डी ऑप्शन जो है वो क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक। Next question, question twenty four, the boiling point of methanol, water and dimethyl ethers are respectively. ये कुछ वैल्यूज़ दे रखी हैं यहाँ पे और इस पर्टिकुलर जगह पे, आपको इसका रीज़न बताना है। देखो सिंपल सा बात है, अगर आप वाटर का मॉलिक्यूल देखोगे तो जितने लोन पेयर होते हैं उतनी एच बॉन्डिंग बन सकती है, ठीक है। तो यहाँ पे दो लोन पेयर हैं, देख रहे हो इस तरह से, तो ये क्या कर रहा है, और दो लोन पेयर और ये दो हाइड्रोजन्स हैं, तो इस तरह से आप देख सकते हो एक वाटर मॉलिक्यूल टोटल चार हाइड्रोजन बॉन्ड्स बना सकता है। लेकिन अगर आप वहीं पे मीथेनॉल देखोगे तो उसमें और क्या हो जाएगा, वो एच बॉन्डिंग की जो स्ट्रेंथ है वो क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, ठीक है। और डाई मिथाइल ईथर देखोगे, डाई मिथाइल ईथर का मतलब क्या हो गया, C S three O C S three, तो इसमें तो नहीं हो पाएगा, एच बॉन्डिंग इसमें पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि एच बॉन्डिंग होती कैसे है, ऐसे हाइड्रोजन जो ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और फ्लोरीन से कनेक्टेड हो, और कुछ कुछ स्पेशल केसेस में क्लोरीन भी शो करता है, तो ये तो नहीं शो कर सकता। तो इसका करेक्ट आंसर आपको देखने लगा होगा ऑप्शन बी हो जाएगा, the extent of H bonding decreases from water to methanol while it is absent in ether. तो ईथर में एब्सेंट होती है, जितनी ज़्यादा एच बॉन्डिंग होगी उतना ज़्यादा क्या हो जाएगा, हमारा बॉइलिंग पॉइंट बढ़ जाएगा, ठीक है। सिंपल से क्वेश्चन है, आप तुरंत कर ले जाओगे। Next question, In ice the length of H bonds is, H bonds की लेंथ क्या होती है? तो आप बताओ एच बॉन्ड स्ट्रांग होता है या आपका कोवेलेंट बॉन्ड? बोलो एच बॉन्ड स्ट्रांग है या कोवेलेंट? आपको पता है कोवेलेंट बॉन्ड स्ट्रांग होता है, ठीक है। कोवेलेंट बॉन्ड, ये मैंने कोवेलेंट लिखा हुआ है, कोवेलेंट बॉन्ड स्ट्रांग होता है in comparison to H bond. अच्छा एक और बात बताओ, अगर कोई बॉन्ड लंबा हो जाएगा तो ये कैसा हो जाएगा आपका, वीक हो जाएगा। और अगर कोई बॉन्ड शॉर्ट में इतनी ही दूरी में बॉन्ड बना के रखा है तो ये कैसा हो जाएगा, स्ट्रांग हो जाएगा। तो अगर ये कोवेलेंट बॉन्ड स्ट्रांग है तो इसका मतलब क्या होगा कि ये थोड़ा सा स्मॉल होगा, और अगर ये एच बॉन्ड है तो ये कैसा हो जाएगा आपका, थोड़ा सा बड़ा होगा, लार्ज होगा। इस लॉजिक से भी समझ सकते हो, या एक और लॉजिक लगा सकते हो कि एच बॉन्ड में जो कोवेलेंट बॉन्डिंग हो रही है उसमें कंप्लीट ओवरलैपिंग के थ्रू बॉन्ड्स बन रहे हैं, लेकिन एच में तो ऐसा नहीं हो रहा, तो ऑब्वियस सी बात है उसमें वीक बॉन्डिंग होगी, वीक बॉन्डिंग होगी तो लार्ज हो जाएगा, ठीक है। तो ट्वेंटी फाइव का इस हिसाब से कौन सा आंसर हो जाएगा, the length of H bond is greater than that of covalent bond. तो किसी भी लॉजिक से आप चलोगे क्वेश्चन आपका सेम आंसर वही होगा, ठीक है। Next question, the correct order of strength of H bond is. तो सिंपल सी बात है, जैसे मान लो एच और ए एलिमेंट है तो जितनी ज़्यादा इस ए की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ाते जाओगे, देखो इस इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जितनी ज़्यादा इसकी आप बढ़ाते जाओगे एच बॉन्ड की स्ट्रेंथ क्या होती जाएगी, बढ़ती चली जाएगी। क्यों? क्योंकि उतना ज़्यादा चार्जेस का क्रिएशन होगा। जैसे मान लो ए बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो इसके ऊपर कैसा चार्ज आएगा, डेल निगेटिव, इसके ऊपर कैसा चार्ज आएगा, डेल पॉजिटिव। अब खुद ही सोचो, अब यहाँ पे एक और मॉलिक्यूल ले लो इस तरह से ए और एच, ठीक है, तो ए और एच इस तरह से एक और ले लो, यहाँ पे है डेल निगेटिव। तो जितने ज़्यादा ये चार्जेस का क्रिएशन हुआ रहेगा यहाँ और यहाँ पे, जितना ज़्यादा चार्जेस का क्रिएशन होगा उतना ज़बरदस्त यहाँ पे अट्रैक्शन वर्क करने लगेगा। समझ रहे हो, जितना ज़्यादा चार्जेस का क्रिएशन होगा उतना ज़्यादा ज़बरदस्त अट्रैक्शन काम करेगा, और जब ज़बरदस्त अट्रैक्शन काम करेगा तो उतना ज़्यादा स्ट्रेंथ भी हो जाएगी। तो यानी सिंपली इसी को लॉजिक से कहते हैं कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ा दोगे तो क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, ठीक है। तो अब इस लॉजिक से लगा दो तो इस लॉजिक से ऑप्शन डी आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। सॉरी ऑप्शन डी नहीं, गलत कर दिया, ऑप्शन ए हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती क्या है, एफ ओ एन से वेरी करती है, ठीक, तो ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। होप करते हैं समझ में आ गया होगा, ठीक। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। पहले बोल रहा है ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल के बारे में, can be easily steam distil while paranitrophenol can not. क्यों भाई ऐसा क्यों होता है कि ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल जल्दी वेपर बना के आपका डिस्टिलेट का फॉर्मेशन हो सकता है, यानी वो जल्दी इवेपोरेट होके दूसरे वेसल में वो कलेक्ट किया जा सकता है, यही बोल रहा है। क्यों? क्योंकि ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल में कैसी बॉन्डिंग होती है, अभी पीछे ही पढ़ा था, इसके अंदर होती है इंट्रामोलिकुलर एच बॉन्डिंग। कैसी बॉन्डिंग होती है, इंट्रामोलिकुलर होती है। और जब कभी इंट्रामोलिकुलर एच बॉन्डिंग होगी तो ऑब्वियस ही बात है उसका क्या हो जाएगा, आपका बॉइलिंग पॉइंट कम हो जाएगा। तो इसका क्या आंसर आप बोल सकते हो, ट्वेंटी सेवन का बी हो जाएगा, strong intramolecular hydrogen bonding in orthonitrophenol. उसके अंदर इंट्रामोलिकुलर एच बॉन्ड है जिसकी वजह से क्या होता है, वो स्टीम डिस्टिल हो जाता है, ठीक। Next question, what is not true about ice. Ice के बारे में कौन सी चीज़ गलत नहीं है, ठीक है। It has open cage like structure, हाँ इसका एक ओपन केज लाइक स्ट्रक्चर होता है। It has less density than water, ये भी बात सही है कि आप देखियो जो हमारा आइस होता है वाटर के ऊपर फ्लोट करता है। Each O atom is surrounded by four H atoms, ये बात बिल्कुल सही है, ये आपका सही स्टेटमेंट। तो ऑब्वियस बात है डी गलत हो जाएगा, यानी यही हमारा आंसर हो जाएगा। अब ऐसा क्यों, देखो एक जो ऑक्सीजन एटम है वो तो दो हाइड्रोजन से कोवेलेंट बॉन्ड के थ्रू कनेक्टेड है, और ये जो लोन पेयर है ना ये आपके इन्वॉल्व होते हैं एच बॉन्डिंग के अंदर, ठीक है। तो जितने ज़्यादा लोन पेयर होंगे वो उतना ज़्यादा एच बॉन्डिंग करेंगे, ठीक। तो जैसे मान लो एच ओ एच है तो इस तरह से ये इधर से भी इस तरह से कनेक्शन बैठा रहता है। तो टोटल कितने हाइड्रोजन को सराउंड करते हैं, तो ये जो ऑक्सीजन है दो से तो कनेक्टेड है आपके कोवेलेंट बॉन्ड से, और दो लोन पेयर है ना, तो दो लोन पेयर हैं जिसकी वजह से क्या हो जाएगा वो आपका दो एच एटम के थ्रू भी कनेक्ट हो सकता है। तो ऐसे ही मान लो कोई एटम है जिसके पास मान लो हाइपोथेटिकली चार लोन पेयर हो जाए तो वो चार बार एच बॉन्ड बना सकता है, ठीक है। तो इस तरह से उसको हम कंपेयर करते हैं। तो ये आपकी ट्रिक होती है। तो आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी, कि each O atom has four H bonds around. नहीं, कितने एच बॉन्ड्स होते हैं, केवल और केवल टू एच बॉन्ड, जितने लोन पेयर उतने एच बॉन्ड्स होने चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट और last question, question twenty nine, which ice melts when ice melts to form liquid at zero degree Celsius there is contraction in volume, this is due to. Contraction in volume क्यों हो जाता है, क्योंकि देखो जब आप जैसे ही आप हीट करना शुरू करते हो ना, तो जो मॉलिक्यूल के बीच में जो एच बॉन्ड्स होते हैं, जो हाइड्रोजन बॉन्ड्स होते हैं, वो क्या करने लग जाते हैं, ब्रेक करने लग जाते हैं। जब ब्रेक करने लग जाएंगे तो जो अभी आप पीछे पढ़ रहे थे ना ओपन केज लाइक स्ट्रक्चर है, तो वो क्या करने लग जाएगा, धीरे धीरे ब्रेक करने लग जाएगा। तो इसीलिए आपको क्या दिखने का, पहले अगर केज लाइक स्ट्रक्चर है, जैसे मान लो ये केज लाइक स्ट्रक्चर है तो बड़ा वॉल्यूम है। अब मान लो जैसे ही आपने हीट करना शुरू किया तो ये केज लाइक स्ट्रक्चर धीरे धीरे क्या करने लगेगा, ब्रेक करने लगेगा, तो चीज़ें पास आने लगेंगी, तो क्या हो जाएगा, कॉन्ट्रैक्शन इन वॉल्यूम देखने को मिलेगा। तो इस वजह से क्या आंसर आ जाएगा, option B, partial disruption of hydrogen bond network of ice on melting, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमने आप देख सकते हो ढेर सारे ये सब क्वेश्चन किए पूरे आपके V.K.Jaiswal से, ठीक है। और हम होप करते हैं आपको वीडियो समझ में आया भी होगा अच्छे से। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक ज़रूर करना, अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करना, और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन आइकन ज़रूर प्रेस कर लेना। और अगर आपने अभी तक हमारा टेलीग्राम और इंस्टा पे फॉलो नहीं किया है तो यहाँ पे भी जाके कर लो, क्योंकि इंपॉर्टेंट मटेरियल्स आपसे कभी भी मिस नहीं होने चाहिए, ठीक है। So that's all for today and thank you for watching.